Hi everyone, आप लोगों का एग्ज़ाम 6th से 8th of June के बीच में स्केड्यूल्ड है। अब ऐसी कुछ बातें हैं जो आपको पता होनी ज़रूरी हैं before your examination, so that, और ये इन दोनों के बीच में स्पेशली पता होनी आपको ज़रूरी है सो that आप उन चीज़ों पे फोकस कर सको इस पॉइंट पे जो ज़रूरी है आपके लिए, और उन चीज़ों को अवॉइड कर सको जो इस पॉइंट पे आपको स्पेसिफिकली अवॉइड करनी चाहिए। ठीक है। So I am today in this particular session I am going to give you a list of dos and don'ts, and I hope कि आप मेरी बातों को मानेंगे और इस लिस्ट को एक सीरियसली विजिलेंटली पहली बात तो मेरी बातों को सुनेंगे और फॉलो करेंगे। ठीक है। Sorry for not taking the sessions for like 2-3 days, I am not quite well, तो मैं नहीं ले पा रही हूँ सेशंस, बट येस, आपको बहुत जल्दी हम मैराथन सेशन से हम शुरुआत करेंगे। So will be bouncing back very very soon, so do not worry. जितना भी हमने 2-3 दिन का चीज़ें स्किप करी हैं, हम उतना ही ज़्यादा हम पढ़ाई करेंगे अपकमिंग इस टाइम में, हम उतना ज़्यादा कवर कर लेंगे उतना टाइम देके। ठीक है, so do not worry about it. Okay, सबसे पहले बात कर लेते हैं डूज़ के बारे में कि हमें कौन कौन सी चीज़ें हैं जो करनी है। ओके, सबसे पहली चीज़ जो हमें करनी है रिविज़न। देखो, आप एक चीज़ इस पे फोकस नहीं करते हो वो है रिवीजन, और रिवीजन आप नई चीज़ें पढ़ने पे फोकस बहुत ज़्यादा करते हैं और उस चीज़ में एक चीज़ जो आप स्किप कर लेते हैं वो है होता है रिवीजन। तो मेक श्योर करोगे जो आपने पढ़ लिया है उस पर रिवीजन पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, because अगर रिवाइज़ नहीं करोगे तो जो चीज़ें पढ़ ली हैं वो अल्टीमेटली भूल जाओगे, और उसमें होगा क्या कि जो चीज़ें पढ़ रहे हो वो फिर अगर रिविजन नहीं हो रहा है तो क्या होगा, मतलब ठीक है पढ़ लिया, हो सकता है कुछ चीज़ें एक हफ्ते पहले पढ़ी होंगी, कुछ चीज़ें एक महीने पहले, कुछ चीज़ें 2 महीने पहले, लेकिन वो उसका कुछ पोर्शन दिमाग में रहेगा, कुछ पोर्शन नहीं रहेगा। तो make sure that you are revising things properly on time, ठीक है, या टाइमली बेसिस पर आप रिवाइज कर रहे हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट is आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट पास्ट 5 इयर्स के पेपर्स जो हैं आप लगा के जा रहे हैं और उनसे कुछ चीज़ें एनालाइज कर रहे हैं, उनसे पेपर्स को कैसे सॉल्व करना है वो सब चीज़ें एनालाइज कर रहे हैं। थर्ड, जो मैंने आप लोगों को ट्रिक्स वगैरह सिखाई हैं, ठीक है, स्पेशली जो मैंने आपको KEC technique सिखाई है, आप उसको यूज़ कर रहे हैं, उसको यूज़ करके कैसे चीज़ें करना होता है सीख रहे हैं। अगर आपने नहीं अभी तक देखा है ये वीडियो तो चीट कोड के नाम से आपको एक वीडियो दिख जाएगा यूट्यूब पर, इसी पर्टिकुलर चैनल पर। मेक श्योर करो उसको देख लो और वहाँ से सीखो एंड उनको अप्लाई करो। मैंने उसका वीडियो भी डाला हुआ है यूट्यूब पर ही, how to apply these cheat codes in the CSIR paper, उसको देख लो। I hope कि आपकी अच्छी खासी हेल्प वहाँ से हो जाएगी। फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट is कि जो प्रायोरिटी 6 to 7 units है, सबसे पहले उनको एक बार कंप्लीट करके मैं उम्मीद कर रही हूँ अभी तक कंप्लीट कर लिया होगा, नहीं करा है तो उनको पहले कंप्लीट कर लो जो बचा हुआ है, और सबसे पहले उसको रिवाइज़ कर लो, ठीक है। और जो 100 मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट मैंने आप लोगों को दी थी, उसमें से जो भी कुछ अभी तक बचा है उसको सबसे पहले कंप्लीट करो। अगर नहीं किया है तो कंप्लीट कर लिया है वेल एंड गुड, फिर उसको रिवाइज़ करो। तो ये है डूज़ की लिस्ट जो आपको करनी है। कुछ don'ts हैं जो आपको यहाँ पर अवॉइड करने हैं, ठीक है। जैसे कि सबसे पहला डोंट होगा आपके सामने कि ऐसे लोगों से, ऐसे सोर्सेज से, ठीक है, आपको दूर रहना है जो आपको इस वक्त एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देंगे या फिर अपने बारे में बताएंगे कि हमने ये सोर्स फॉलो कर रहे हैं, हम इस बुक को फॉलो कर रहे हैं, आपको इस बुक को अवॉइड करना है, मतलब एज इन आपने पढ़ा क्या, ठीक है, या हमने इस बुक से पढ़ा है, या फिर यहाँ से CSIR सवाल देता है, या फिर रिसर्च पेपर से सवाल देता है। तो बेसिकली ऐसी चीज़ें जो आपके एंग्जाइटी लेवल को बढ़ाएं, उन सबको आपको क्या करना है, अवॉइड करना है, ठीक है। Second, too much of YouTube को आपको क्या करना है, अवॉइड करना है। टू मच ऑफ यूट्यूब का मतलब, देखो पढ़ाई जो भी चीज़ें आपकी करवा रही हैं उसको आप ज़रूर पढ़ो, मैं वो उसको पढ़ने उसको देखने को अवॉइड नहीं करूँगी। यूट्यूब में ऐसी चीज़ें होता क्या है कि जब आप पढ़ाई कर रहे होते हो और जब एंग्शियस होते हो, बहुत ज़्यादा एंग्शियस होते हो, एंग्जाइटी होती है, तो उस टाइम पे आप क्या करते हो, बार बार आपका फ़ोन देखने का मन करता है। तो यूट्यूब या बेसिकली मैं बोल सकती हूँ फ़ोन, मोबाइल फ़ोन को अवॉइड करो, क्योंकि उसमें क्या होता है कि आप बार बार फ़ोन देखते हो, है ना, बार बार आप फ़ोन देखोगे, बार बार किताब देखोगे, तो your brain becomes dopamine level बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और your brain becomes मतलब बहुत एकदम कचरा हो जाता है दिमाग में, ठीक है। तो दिमाग को ना थोड़ा सा काम डाउन करने की कोशिश करो। अब मैं मेडिटेट और ये सब नहीं बोल पाऊँगी because मतलब I do not know, मैं खुद नहीं उतना ज़्यादा कर पाती हूँ ये सब चीज़ें, तो मैं आपको, मुझे नहीं पता कि मैं कितना बोल पाऊँगी ये सब चीज़ें करने के लिए, बट हाँ मैं ये ज़रूर बोल सकती हूँ कि एक लेवल ऑफ दूरी बना लो इन सब चीज़ों से, because I know कि थोड़ा डिफ़िकल्ट है एग्ज़ाम टाइम पे ये सब चीज़ों के साथ में वो कर पाना, और जितना ये सब चीज़ें लेके चलोगे उतना ज़्यादा डिफ़िकल्टी होगी, ठीक है। तो थोड़ा अवॉइड करो। प्लस ऐसे सोर्सेज को अवॉइड करो जैसे बहुत ज़्यादा टेलीग्राम पे एक्टिव, क्योंकि क्या होता है जब एग्ज़ाम टाइम होता है ना तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है एक्टिविटी अचानक से, मैं देखती हूँ यहाँ पे सब जगहों पे। थोड़ा सा ना इन सब चीज़ों से दूरी, आप स्पेशली देखोगे जब जो बच्चे टॉपर होते हैं इन जनरल, तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं आते वो उन सब जगहों पे रहते हैं, प्रेजेंट रहते हैं, वो यूट्यूब वीडियोस को देखेंगे, पढ़ाई की जगह पे प्रेजेंट रहेंगे वो। बट ये जो फालतू के कॉन्वर्जेशंस होते हैं ना कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा क्या, या फिर जो मतलब यूजलेस कॉन्वर्जेशंस है, उसका पार्ट वो नहीं बनेंगे मोस्टली, ठीक है। उसका पार्ट मतलब बनने की कोशिश इन जनरल वो नहीं करते हैं। तो उन सब चीज़ों को आपको क्या करना है, अवॉइड करना है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट is again ऐसी चीज़ें जो मतलब कोशिश अगेन यही करनी है कि ऐसी चीज़ें जो आपको सूदिंग फैक्टर्स हों, parents, family, if you have any factor, मतलब जो भी आपको कामिंग फैक्टर्स हो ना, उनके पास रहो, उनके साथ रहो, उनके साथ सारे टाइम स्पेंड करो, ठीक है। आपको गाने सुन के अच्छा लगता है तो वो कर लो, लेकिन एग्ज़ाम के एक दो दिन पहले मत करना, because ultimately वो कई बार गाने स्टक हो जाते हैं दिमाग में और फिर वो एग्ज़ाम के टाइम पे हॉल में कई बार दिमाग में घूम रहे होते हैं, ठीक है। तो वो सब चीज़ें नहीं करना। अच्छा, डोज में एक और चीज़, थोड़ा सा पार्ट ए का रिविजन कर लेना, स्पेशली वो पार्ट जहाँ पे बिना फॉर्मूला के काम चल जाता है, बिना फॉर्मूला के काम चल जाता है, वो वाला पार्ट थोड़ा कर लेना, ठीक है। वो मैंने सिखाया है, यूट्यूब पर देख लेना। तो ये कुछ चीज़ें हैं, उनको करो, है ना, और रिविजन वगैरह करते रहो। don'ts में मतलब ये सब चीज़ें हैं कि भाई न्यू सोर्सेज को फॉलो नहीं करना है, ज़्यादा न्यू के पीछे नहीं भागना है कि भाई हम ये भी इस किताब से कर लें, इस यूट्यूब चैनल को देख लें, यहाँ से पढ़ लें, वहाँ से पढ़ लें, सब पढ़ लें, नहीं, वो फिर ultimately that will lead to you becoming zero, ठीक है। तो वो काम बिल्कुल नहीं करना है, उससे आपके मार्क्स या उसके रिज़ल्ट आपका जो होगा वो आप सभी को पता है, उससे कुछ फ़ायदा मिलने वाला है नहीं, तो वो काम नहीं करना है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें करो और जो अच्छी चीज़ें हैं उनको करो, जो अच्छी चीज़ें नहीं हैं उनको थोड़ा अवॉइड करने की कोशिश करो, बस इतना ही है। आके मिलती हूँ आपसे बहुत जल्दी, तब तक अपना ख्याल रखो। Take care everyone, bye bye.